कि पिश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूं कम मेक इन इनिया कि अधिए प्रश्चर आप जिए आप में अप्रशन करें गए इसके पेले मैं आपका परचे करा दो प्रदेश की प्रवक्ता भी है उनके दाहिने तरफ बैठे हुए हैं हम लोग के नए मीडिया परवारी दारी सिक्वाल जी हमारे बाये तरफ बैठे हुए हैं प्रदेश के प्रवक्ता राके सिंग जी और विशेस तौर पर मैं एक नए दाहित में प्रवक्ता होने के साथ साथ में नए दाहित में मीडिया परवारी काभी दाहित निवारा हूँ मेरा नाम हुआ मनुष सर्मा अब मैं अगली खड़ी में मानिय रवी संकर्णी से आगरा करूंगा तुब प्रेश को समोजी करेंगे आप सबों को जनमाश्टमी की बहुत शुब कामना है और मनोश शर्मा जी सुष्मा साहू जी एनिश इकबाल जी पुराने हम समों के सहयोगी मित्र राकेश जी सभी मीडिया टीम को भी मेरी बहुत शुब कामना है मित्रों कुछ गंबीर सवाल उठाना है और ये मूलता भाजपा पटना में मेरे द्वारा राश्ट्री अस्तर की प्रेस की जा रही है तो मूलता राश्ट्री मुद्दे उठाना है जिसका संबन बिहार से भी है पहला सवार मुझे सोनिया गांदी और राहुर गांदी और खर्गे साहब से पूछना है सोनिया गांदी जी और राहुर गांदी जी और बढ़ावर कर दिये पहला सवाल मुझे सोनिया गांदी जी राहुर गांदी से पूछना है मुंबई की बैठेक में आपने क्या तै किया है कि हिंदु आस्था और हिंदुत्व को बदनाम करना है मैं फिर यह इस्तवाल कर रहा हूँ सोनिया गांदी जी आप जवाब दें और राहु गांदी जी आप जवाब दें ये बार बार हिंदु आस्था हिंदु विश्वास सनातन सत्य इसके खिलाफ क्यों बेयाद भी की जा रही है पहले स्टालिन साब के पुत्र ने बोला कि ये मलेरिया है सनातन, डेंगू है सनातन आज ए राजा कह रहे हैं कि ये वही नहीं, ये तो कोड है, ये तो HIV AIDS है आपके ग्री मंत्री करनातक के सवाल कर रहे हैं कि हिंदु धर्म दबाया और आपके राष्टिय अद्धिस के पुत्र खरगे साब क्या क्या बोल रहे हैं और आपके राष्टिय अद्धिस का अपने पुत्र पर कोई कंट्रोल नहीं है सोनिया गांदी जी भाजपा की ओर से ये फिर मैं सवाल पूछ रहा हूं मुंबई में क्या फैसला किया था आप लोगों ने कि क्या हिंदू आस्था हिंदू विश्वास हिंदू चिंतन के खिलाफ इस तरह की शर्मनाग विभास तिपनी की जाएगी यह मुझे पहला स्वाल आप विश्वास है और सुनिया आप खामोश है और आपके पुत्र कितना सनातन और हेल्ट्टू को समझते हैं उसकी चर्चा छोड़ दीजिया उसलिए सुनिया गांदी पहाँ से स्वाज कुछा और विपक्ष के नेता समझने कि इतने लंबे काल में मुगल सल्तनत तो न हिंदू आस्था को हिला सकी न सनातन को कमदोर्श न सकी सैकड़ो वर्षों के बिटिश शाषन ने भी हिंदू आस्था को कोई चोट नहीं कहुंच आई बहुत कोशिश किया इन लोगों ने मिश्टरियों के साथ लेकिन हिंदू आस्था आगे पढ़ती रही सनातन की ज्वाला और चमकती रही यह लोग किस खेट की बूली है और तो और आज हमारे बिहार आर्जेटी के स्वनाम धर्न्य अद्यक्ष जक्ता बाबु बोल पड़े हैं कि टीका लगाने वालों ने देश को अजाद नहीं होने दिया जक्ता बाबु आप तो बड़ा दावा करते हैं कि बड़े समाजबादी चिन तक हैं मुंबाई में सिद्धी बिनायक मंदिर में आपके नेता लालू जी गए थे ना अपने पुत्रों मुक्ष मंत्री के साथ जुक कर प्रणाम कर रहे हैं टिका लगवा रहे थे ना तो यह क्या कर रहे थे वो जक्तावा कुछ इंदुस्तान का इतिया था आप जानते हैं क्या मदन मोहन मालवी है कितने बड़े देश भक थी और आजादी के अंद्रों के नेता थे उन्हें बरास इंदी निवर्स्टी पर आया जो कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष थे हमेशा उनके महान मस्तक पर तीका चमकता था कि नहीं बाल गाधर तिलक जिन्होंने गनेश चतुदधी के मात्यम से पुरे देश में जागरन किया अभी आने वाली गनेश चतुदधी महार्शी अर्वेंद वो देशभक्त थे ना आतंगवादी घटना में उनको फसाया गया था उनके छोटे भाई को आजिवान का रवास हुई थी अंडवान निकोपार में कितने बड़े अध्याग्मिक सन थे और स्वेम गाधी जी रगमती रागो राजाराम करते तो एक बार रामन और लोया को पढ़िये उन्होंने भगवान राम भगवान क्रिश्ण और महादेव की क्या चर्चा किये तब समझ में आएगा आप सोनिया गांदी जी मुझे कुछ आपको बताना है क्योंकि आपकी पार्टी तो भूल गई है वोल बैंक स्के करण सब भूल गई है है आज मैं भारत का मूल समविधान लेकर क्या आया हूं यह भारत का मूल समविधान है देश के काफी लोग को इसका ग्यान है सोनिया गांदी जी भूल गई है और राहूल गाई तो पड़ते लिखते हैं नहीं है तो इसलिए मैं लेकर क्या आया हूं यह बिल्कुल मूल सम्विधान है जो सम्विधान सभागे द्वारा पारिद किया गया थे भारत के आजादी के अंदरों नेता बहुत बड़े लोग थे उन्हें सोचा कि क्या भारत के सम्विधान को ऐसे ही पेश कर दिया जाए सैक्लों वर्षों की गुलामी के बाद भारत आजाद हो रहा है तो उन्हें कहा भारत के सम्विधान में भारत की संस्कृति भारत के संस्कार और भारत की आध्यात्मिक विरासत को भी हम रखेंगे और उन्हें खुद कुछी चित्र से रख किये और नंदलाल बोस बंगाल के बहुत बड़े पेंटर थे और सिश्य थे गुरुद्य और विन्ना टेगोर की उनसे कहां कि आप रेखा कीचों इनकी और सोनिया जी आज ओरिजिनल सम्विधान से मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ तो कॉंग्रेस पार्टी हिंदू आस्थाओं का आहिद कर रही है माखौल बना रही है शर्मसार कर रही है और आपकी चुपी देश को बेचायम कर रही है तो थोड़ा मैं आपको अपने पूर्खों की विरासत बताता हूँ जिसके बिना पर आपके और आपके बेटे के और आपकी बेटी प्रियंका की राजिती चलती है देखिए मैं पहला चित्र क्या दिखा रहा हूँ और सुनिया जी आप देखिए मौलिक अधिकार फंडमेंटल राइट को पर किसका चित्र है प्रभुराम माता जानकी और लक्ष्मन के साथ शिलंका विजय के बाद अयुध्या नौट रहे है यह देखिए लीजे देखा तब मैं दिखा हूँ सुनिया गांधी जी आपके ज्यान के लिए अब मैं दूसरा चित्र दिखा रहा हूँ डाटर पुंदल स्टेट पॉलिसी नीत्री दिर्शक तत्व के ऊपर क्या है भगवान कृष्ण महाभारत में अर्जुन को गीता का ज्यान दे रहे यह देखिए मैं तीन चार चित्र यह दिखाऊंगा इंद्रा जी तुनिया जी पैचानते हैं इनको आप आप तो पैचानते हैं होंगे हनुमान जी देखिए देखिए आप लोग मैं दिखा रहा हूँ देखिए हनुमान जी हैं हाँ और एक कित्र और दिखाऊंगा यह देखिए कौन है लट राज हाँ देखिए आपको इसमें शिवा जी हैं जासी गिरानी हैं मात्मा गान्दी हैं सुवाशन बोस हैं अकपर हैं बाबर और अन्जेब नहीं हैं और सुनिया जी आपके ज्ञान के लिए इस पर भारत की संविधान सभा के लोगों ने दस्कत किया यह देखिए पहला दस्कत है राजदर प्रसाद का देखिए नमबर एक और उसके नीचे सोनिया जी आपके दादा ससुर जी जवाल नेहरू का दस्कत है देखिए आप इस पर देखिए नमबर एक उर्दू में दस्कत है मदना अजाद का उसके बाद है यह देखिए बनलब भाई पटेल का अपने देखिए बियार अंबेडगर का और इसमें बिहार की कही नेता शिरी बाबू अनगुरा बाबू के भी साहय विर्दा अंजाद सबों का दस्कत है और बाकी और कई देशपर के नेता जो सम्विधान सभा के सब्सकत है कॉंग्रेस पार्टी कुछ याद है कि भूल गए नेरी जो कभी दिक्कत नहीं हुए कि प्रभुराम का चित रहे इसमें प्रभुकृष्ण का चित रहे नट राज रहे हनुमान रहे बाबा और अजयर नहीं रहे और आग की कॉंग्रेस पार्टी को क्या हो गया है हिंदू आस्था हिंदू विश्वास सनातन धर्म सबों का अपमान तो सुनने सुन्या जी हिंदू आस्था हिंदू चिंतन का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान और भाजपा की ओर से हम गाओं गाओं जाकर आपकी सच्चाई को उजागर करेंगे आज हमें इस बार कुछ विनम्रतास्या क्रामत प्रेस कॉंफरेंस करना पड़ रहा है कि कुछ तरीका है बोलने का कि सनातन एड्स है है एच आई भी है कि जत्तावा वो क्या बोलना है लालू प्रसाद जी अपने अध्यक्ष के बारे में कुछ आपको बोलना है कि आप गए थे सिद्धी वे ना एक मंदर पे दिखावा करने के लिए मतलग बात है टीका कर आपकी फोटो छपी है जन्माश्मी में भगवान को जुला जुला रहे हैं और टिका लगा रहा है किसके लिए हैं हम इसके बहुत भरस्ता करते हैं यह बहुत दुर्भागेपूर्ण है इसलिए फिर मुझे आप छोटे लोगों से सवाल पूछना ही नहीं है सोनिया गांधी याप जवाद दें राहूल गांधी आप जवा आतन का आप मान करते हैं यह नहीं स्विकार होगा है हम इसके बहुत भरस्ता करते हैं क्या क्या बाते बोलते हैं तोड़ा सुनिया जी एक और आपसे आग रहे हैं तोड़ा हिंदुस्तान को समझेए माता शबरी कौन थी हैं बिल नी थी ना बालबी की कौन थे वेद्यास कौन थे संत्रविदास कौन थे गर्व है कि संत्रविदास को कितना समान मोदी जी ने दिया है अभी सागर में उनका बड़ा मंदिर बना है काशी में और बन्याप बन गया यहीं तो अपना हिंदु आस्था की सोच है न कोई भी व्यक्ति किस समुदाय में हो अगर हो तपस्वी है संगल्पित है तो वो इश्वरत को प्राप कर सकता है कुमित्रों आपके सवाल लेने के पहले मैं जस्ट कॉंक्रिटाइस कर दूँ भारतिय जंता पार्टी हिंदू चिंतन हिंदू विश्वास हिंदू आस्था का जो रोज अपमान हो रहा है विपक्षिक गटमतन के द्वारा इसलिए आपको घमंडिया कहते हैं कि आपको संविद्धान के सुनिया गांणे जी आपके लोग संविदान समझते पढ़ते हैं मैं आपसे पूछता हूं आज संविदान बनका अगर बनका और आग की सम्विधान सभा में इन महान देश के बिभूती इस्ष्वर को अस्थान देजे तो आप कितना चिलाते आपको यही है वोड बैंक की पॉर्टीस के करण हिंदू आस्था का तिरसकार करते हैं हिंदू चिंतन का आप मान करते हैं देश की परंपरा का अपमान करते हैं यह नहीं सेहन करेंगे और मैं क्या बोलू तामिलाडू के लोग जो कर रहे हैं उसका जवाब जंदा देगी लेकिन जो लोग खामोश हैं मौनम स्विग्रति लक्षणम कुछ लोग बोले हैं लेकिन सुनिया गादी खामोश राहूर गा तो यह अपमान नहीं सहेगा बहुत-बहुत धन्यवाद मैं सवाग ले त्यार हूँ अब देखिए उस पर कुछ कोई बहस नहीं कर रहे हैं आज का विश्य मैंने बता दिया आपको संविधा में लिखा हूँ इंडिया दैट इस भारत पहले इस विश्य पर बात करिये हैं तो इसलिए मैं सम्विधान की और इजिनल प्रती लेकर आया हूँ और निटिश कुमार जी आपके चिरपचित रवीशंगर प्रसाद इसकी मौलिक प्रती आपको देने को तयार है और जब में देश एकादम मंत्री था तो मैंने इसकी छपवाया था छोटे रूप में वैसे काफी बड़ा आई है तो अगर आप चाहेंगे तो इस प्रती में आपको देने को वैसे तो हमारी आपकी बादचित कम होती है कोई बात नहीं है आप नहीं संगत पे गए हैं तो और कोई सवाल गए हैं अब नोट में मिलिजर मार्क अप इंडिया कि जब में रिचाप आप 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 इसा है पहले जो मैं उन्से सवाल पूछता हूं तो जवाब दे दें हैं हैं तो बड़े सीरे सवाल लखे हैं ना अब बागी वो उनके मंत्री क्या बोलते हो तो बागी मनोच जी उनकी टीम बैठी हैं नो का जवाब देने के लिए देते हैं इसा है कि वीड़ा दायक है लेकिन कौन सी नहीं बात है मैं फिर पूछ रहा हूं आप समझती पूर और कहां का आपने मैं तो यहां का सांसद हूं ना पटना बिहार की राजधानी है ना देखिए कितना चेंस नाचिंग होती है कितना मढ रहोता है तो इसलिए मैं क्या बता हूं आप से नितीश बाबु क्या हो गया आपको पहले तो बड़ा का देखिए सुशाशन बाबु अपराद है बेलगाम नितीश बाबु है खामोश इसा है हमारे न वो संसकार है न हमारा वो स्कार है तो बड़े लोग है शायद वो सुनिया गादी से बहुत सीखते हैं सीखते हैं यह सब करनाटा की जनता जवाब देगी है सब विदेश मंताले बात करेगा नाम से और कोई बात तो नहीं धन्यवाद